यदि आप फुल कोर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुँच जाएँगे, जहाँ पर आपको प्लेलिस्ट पर क्लिक करना है, जिससे आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आपको कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएँगे। आप सभी को मेरा नमस्कार। इंग्लिश पढ़ने के नियम की इस वीडियो सीरीज़ के भाग 35 में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बी, के और एल, एन, पी को कब और किन शब्दों में नहीं पढ़ा जाता है, इन्हीं को हम देखेंगे और हम silent letter words की प्रैक्टिस करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे एन का नियम। यदि शब्द के अंत में एम एन क्या हो, एम एन हो तो एम एन में एन का उच्चारण नहीं करते हैं। क्लियर कि यदि किसी शब्द के आखिरी में आपको यदि एम एन लिखा हुआ दिखे तो वहां पर इस एम एन में हम एन को नहीं पढ़ते हैं, एन का उच्चारण नहीं करते हैं। जैसे कि इस शब्द में, शब्द के आखिरी में है एम एन, तो नियमानुसार हम इस एन को नहीं पढ़ेंगे, एन का उच्चारण नहीं करेंगे, तो इसका उच्चारण होगा कॉलम। क्या पढ़ेंगे हम इसे? कॉलम। इसको भी हम पढ़ेंगे सोलम, ऑटम, कंडेम, डैम, हिम। अब पी, कुछ शब्दों में हम पी का उच्चारण नहीं करते हैं, हम पी को नहीं पढ़ते हैं। कुछ ही एक दो शब्द हैं जहां पर हम पी का उच्चारण नहीं करते हैं, इसके लिए कोई विशेष नियम नहीं है। इस शब्द में हम पी का उच्चारण नहीं करते हैं, हम पी को नहीं पढ़ते हैं। इसको हम पढ़ते हैं न्यूमोनिया, न्यूमोनिया।
इसी प्रकार ये दूसरा शब्द है जहाँ पर पी का उच्चारण नहीं होता है। इसको हम पढ़ते हैं साइकोलॉजी। साइकोलॉजी। क्या पढ़ेंगे हम इसे? साइकोलॉजी। और इस शब्द में भी पी का उच्चारण नहीं करेंगे। इसमें उच्चारण होगा सा, म। इसमें एल को भी हम नहीं पढ़ेंगे। क्या उच्चारण होगा? साम। तो आइए दोबारा दोहराइए। न्यूमोनिया, साइकोलॉजी, साम। अब देखेंगे के वाले शब्द। के एन से प्रारंभ होने वाले शब्दों में के एन में हम के का उच्चारण नहीं करते हैं। क्लियर? कि कुछ शब्द है जो कि के एन से शुरू होते हैं, उनमें हम इस के का उच्चारण नहीं करते हैं। जैसे कि ये शब्द शुरू हो रहा है के एन से, तो जो के एन का जो के है हम उसे नहीं पढ़ेंगे, केवल इस एन को पढ़ेंगे और एन का उच्चारण होगा आपका न, डबल ई का ई, तो उच्चारण बना नी। क्या पढ़ेंगे हम इसे? नी। यहां पर भी के एन का उच्चारण नहीं होगा, एन आई नाई और एफ का उच्चारण फ, उच्चारण होगा नाइफ। इसको हम पढ़ेंगे एन ओ नौ और बी को ब, knob. Neck, neat, need, knock, no, not. अब एल वाले शब्द जहां पर एल साइलेंट होता है। यदि शब्द के अंत में L M, L K, L F, L D हो तो इसमें अधिकतर शब्दों में हम एल का उच्चारण नहीं करते हैं। क्लियर? तो ऐसे बहुत सारे शब्द हैं जहां पर L M, L K, L F और एल डी है, उनमें हम एल का उच्चारण नहीं करते हैं, एल को नहीं पढ़ते हैं।
इस शब्द में अंत में है एल एम, इसके एल का उच्चारण हम नहीं करेंगे, हम पढ़ेंगे सी ए का और एम को म, काम। इसी प्रकार यहाँ भी एल का उच्चारण नहीं होगा, इसे हम पढ़ेंगे एच ए हा, एफ को फ, हाफ, हाफ मतलब आधा। इसे हम पढ़ेंगे फोक। क्या पढ़ेंगे? Folk. Calf, walk, talk, chalk, could, should, balm, palm, wood. अब बी वाले शब्द जिसमें बी साइलेंट है, यदि शब्द के अंत में एम बी, यदि शब्द के अंत में एम बी हो तो अधिकतर शब्दों में उसके बी का उच्चारण नहीं करते हैं। क्लियर कि कोई भी शब्द है जिसके आखिरी में आपको एम बी दिखे, उसमें आपको उस बी को नहीं पढ़ना है, बी का उच्चारण नहीं करना है। जैसे कि इस शब्द में है आखिरी में एम बी, तो इस एम बी के इस बी को हम नहीं पढ़ेंगे, उच्चारण नहीं करेंगे। तो इसको हम पढ़ेंगे बी ओ बॉ और एम का उच्चारण म, हम पढ़ेंगे बॉम। इसको हम पढ़ेंगे लेम, लीम। दोहराइए, बॉम, लेम, लीम। इस शब्द के आखिरी में भी एम बी है, इसलिए बी का उच्चारण नहीं होगा। इसे हम पढ़ेंगे टी एच को थ और यू का उच्चारण अ, तो थ और एम को म। हम पढ़ेंगे इसे थम, मतलब अंगूठा। थम, डम, नम।
Comb, tomb, womb, climb, climb. तो कुछ शब्दों में बी का उच्चारण नहीं होता है, इसके लिए कोई नियम नहीं है, बस उसमें बी को हम नहीं पढ़ते हैं। जैसे इसमें हम बी का उच्चारण नहीं करेंगे, इसे हम पढ़ेंगे डे ट। क्या पढ़ेंगे हम इसे? Date, debtor, date, debtor, doubt, doubt, subtle, subtle. इस वीडियो को दोबारा देखिए, दोबारा प्रैक्टिस करें ताकि आप जल्दी से इंग्लिश सीख सकें। आपको यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो यहाँ क्लिक करके वीडियो को लाइक करें, यहाँ क्लिक करके शेयर करें, आप भी सीखें, सभी सीखें। और आप ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, बनने वाले बेल बटन को क्लिक करें, ऑल पर क्लिक करें, जिससे आने वाले नए वीडियो आपको नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहेंगे और आप इंग्लिश सीखते रहेंगे। Thank you for watching this video.